बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel. आज हम आपको बहुत ही खूबसूरत सिंपल पैटर्न पे बने हुए Crosia Slippers बनाना बताएंगे। हमारे पास दो कलर हैं, येलो कलर और ब्लू कलर। ब्लू कलर हमारा फोर प्लाई है और येलो कलर हमारा टू प्लाई है, तो हमने डबल कर लिया है। क्रोशिया नंबर देख लीजिए, three point five M M crochet hook है, ठीक है। टू प्लाई है येलो कलर, तो हमने डबल इसको कर लिया है। सबसे पहले तो हम इसमें स्लिप नोट लगाएंगे। पहले आपने फिंगर की मदद से सर्कल सा बनाना है इस तरीके से। अब इसके बीच में क्रोशिया डाल के पीछे वाले थ्रेड को लेंगे तो हमारी स्लिप नोट जो है बहुत ही आसानी के साथ कंप्लीट हो जाएगी। अब हम इसमें बेसिक चेन लगाएंगे, one two three and four. Four chain हमने बना ली है। चार चैन बनाने के बाद फर्स्ट वाली चेन को आपने स्किप करना है, छोड़ना है। सेकंड वाली चेन में हम बिना बल के क्रोशिया डाल के सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसे नेक्स्ट वाली चेन में भी सिंगल क्रोशिया बनाना है और लास्ट की चेन में भी सिंगल क्रोशिया बनाना है। यानी हमारे पास तीन चेन्स थी, हमने तीन ही इसमें सिंगल क्रोशिया बना लिए फर्स्ट रो में। अब एक चेन लेके वर्क को दूसरी साइड पे हम टर्न कर लेंगे। अब देखें चेन में आपको कुछ नहीं करना, चैन हमेशा हम वर्क को टर्न करने से पहले लेते हैं। तो फर्स्ट वाले ही सिंगल क्रोशिया के बीच में हम क्रोशिया डाल के एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। Again single crochet in first stitch, यानी हमने फर्स्ट स्टिच में दो सिंगल क्रोशिया बना लेनी है। अब बीच में एक सादा सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और लास्ट के स्टिच में भी हमें repeat two single crochet same stitch में बनानी है। यानी हम फर्स्ट वाले स्टिच में एक सिंगल क्रोशिया बढ़ा लेंगे और लास्ट के स्टिच में भी एक सिंगल क्रोशिया हम अपना बढ़ा लेंगे। तो टोटल हमारे पास सेकंड रो में पांच सिंगल क्रोशिया हो जाएंगे, ठीक है। एक चैन लेके वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है और सेम जैसे हमने सेकंड रो में फर्स्ट वाले स्टिच में दो सिंगल क्रोशिया बनाए हैं, थर्ड रो में भी हमें फर्स्ट वाले स्टिच में दो ही सिंगल क्रोशिया बनानी है। बीच में जितना भी आपके पास स्टिच है सिंगल क्रोशिया के सादा बनाने हैं, बस लास्ट के स्टिच में रिपीट हमें दो सिंगल क्रोशिया सेम स्टिच में कंप्लीट करनी है। इस तरीके से एक हो गया, वापस सेम स्टिच में एक और सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। थर्ड रो में हमने जो है सात सिंगल क्रोशिया कंप्लीट किए हैं। अब एक चेन लेके हम वर्क को दूसरी साइड पे टर्न कर लेंगे, घुमा लेंगे और फर्स्ट वाले स्टिच में हम क्रोशिया डालेंगे, एक सिंगल क्रोशिया, सेम स्टिच में एक और सिंगल क्रोशिया, दो हो गए। और बीच के हमारे पास पांच सिंगल क्रोशिया के स्टिच हैं, तो एक एक सब में क्रोशिया डाल के हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। बस जो लास्ट का हमारा स्टिच है ना, उसमें हमें रिपीट अपना जो है सिंगल क्रोशिया का फंदा बढ़ाना है। एक सिंगल क्रोशिया वापस सेम स्टिच में डालेंगे, एक और सिंगल क्रोशिया, दो हो जाएंगे।
फोर्थ रो में हमारे पास नाइन सिंगल क्रोशा बन जाएंगे। दो हमने बढ़ा लिए। अब फिर से एक चैन लेके वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है और फर्स्ट वाले स्टिच में दो सिंगल क्रोशा बनाने हैं। बीच में एक एक ही सादा सिंगल क्रोशा हम बनाते जाएंगे और जो हमारा लास्ट का स्टिच होगा हमें रिपीट फिर से एक सिंगल क्रोशा का जो लूप्स है वो बढ़ाना है। हमारी पांचवी रो का ये लास्ट का स्टिच है, तो इसमें भी हमें सेम एक सिंगल क्रोशा का जो लूप्स है वो बढ़ा लेना है। अब हम रो काउंट करके आपको दिखाते हैं। One two three four five, five row में हमारे पास अलेवन सिंगल क्रोशा के जो लूप्स हैं वो कंप्लीट हुए हैं। आगे भी फ्रेंड्स सेम तरीके से आपको बनाते जाना है, इसमें कोई चेंज नहीं है। नाइन रो तक आपने सेम प्रोसेस पे ही अपने वर्क को कंप्लीट कर लेना है। ओके, हमने नाइन रो यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। हम आपको काउंट करके दिखाते हैं। One two three four five six seven eight nine. ठीक है, नाइन रो तक हमने अपने जो लूप्स हैं वो इंक्रीज़ किए हैं। फर्स्ट वाले स्टिच में इंक्रीज़ करना है और लास्ट के स्टिच में इंक्रीज़ करना है। तो इसी तरीके से हम बनाते हुए इसमें नाइन रो तक अपने वर्क को कंप्लीट कर लिए है। अब हम इसकी जो विड्थ है वो माप करके आपको दिखाते हैं कितना सेंटीमीटर हमने इसकी विड्थ जो रखी है। टेन सेंटीमीटर हमने इसकी विड्थ रखी है एम साइज़ के लिए। अगर आप बना रहे हैं एक्सेल साइज़ के लिए तो फिर आप अलेवन रो तक अपने जो लूप्स हैं वो इंक्रीज़ करने हैं। आपको इंक्रीज़ करनी है अलेवन रो तक, ग्यारह रो तक फंदे बढ़ाने हैं। और इसके बाद हम बिना अपने फंदे बढ़ाए अपने वर्क को बनाएंगे। तो ध्यान से आपको देखना है, एक चैन लेके वर्क को टर्न करना है। फर्स्ट वाले स्टिच में अब हमें एक ही सिंगल क्रोशा बनाना है। जितना भी हमारे पास सिंगल क्रोशा के स्टिच है ना, अब हमें सब में एक एक सिंगल क्रोशा ही बनाना है। दसवीं रो भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। बस लास्ट का जो स्टिच है वो हम आपको रिपीट बना के दिखा देते हैं ताकि जो बिगनर्स हैं किसी भी पॉइंट को समझने में उनको दिक्कत ना हो, वो देख के समझ के ईज़िली इसको बना सकें। ओके, दस रो कंप्लीट करने के बाद एक चैन लेंगे, वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है। फर्स्ट वाले स्टिच में हमें एक ही अब सिंगल क्रोशा बनाना है, इससे नेक्स्ट वाले में भी हमें एक ही सिंगल क्रोशा बनाना है। तो ग्यारहवीं रो में जितना भी आपके पास स्टिच है ना, जैसे हमने दसवीं रो बनाई है, ग्यारहवीं रो को भी सेम प्रोसेस पे ही आपको कंप्लीट करना है। देखिए हमने इसके ग्यारह रो बना ली हैं, नाइन रो तक हमने अपने फंदे बढ़ाए हैं। इसके बाद थर्टीन रोज़ तक हमें बिना फंदे बढ़ाए अपने वर्क को कंप्लीट करना है, यानी हमें नौ रो तक तो अपने लुप्स बढ़ानी है। इसके बाद जो तीस रो हम बनाएंगे ना, तो बिना फंदे अपने बढ़ाते हुए पूरे कंप्लीट करेंगे। तो टोटल हमारे पास उनतालीस रो हो जाएंगी, थर्टी नाइन रोज़ हो जाएंगी। ठीक है, अब हम माप करके दिखाती हैं। साढ़े आठ इंचज़ हमने इसकी लेंथ रखी है। इसके बाद हम कलर चेंज करेंगे। हाफ हमने बना लिया है अपने Slippers का जो पार्ट है वो हाफ हमने बना लिया है। अब इसके बाद हम इसमें कलर चेंज करेंगे। तो लास्ट का स्टिच आपने खोल लेना है। दो हमारे पास लुप्स होंगे क्रोशा में, इन दोनों में से हमें जो ब्लू कलर का थ्रेड है ऐड करना है। एक चैन लेके हम वर्क को दूसरी साइड पे टर्न कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा हमारा थ्रेड है इसी इस तरह से हमें बीच में लगा लेना है, ताकि जब हम अपना वर्क बनाएं तो साथ साथ इसे भी अंदर की साइड करते चले जाएंगे। फर्स्ट वाले स्टिच में हम डालेंगे क्रोशा को, सिंगल क्रोशा बनाएंगे। नेक्स्ट वाले स्टिच में भी हमें सिंगल क्रोशा ही बनाना है। तो वो जितना भी आपके पास स्टिच है सब में आपको क्रोशा डाल के सिंगल क्रोशा के ही सेम लूप्स बनाते हुए इस रो को कंप्लीट करना है। दिखाने का मकसद ये था कि जो बिगिनर्स हैं उनको दिक्कत होती है कलर चेंज करने में, तो कलर चेंज करके आगे भी सेम जैसे हमने अपनी तीस रो बनाई है ना, आगे भी ब्लू कलर से हमें तीस रो ही कंप्लीट करनी है। थर्टीन रोज़ हम कंप्लीट कर लेंगे ब्लू कलर से। फिर हम आपको दिखाएंगे आगे किस तरीके से बनाना है। तो ध्यान से आपको हर पॉइंट को देखना और समझना होगा। ओके, देखिए जैसे हमने ब्लू कलर से सिंपल रो बनाई है, इसमें ना तो फंदे हमने बढ़ाए हैं और ना ही कम किए हैं। सेम तरीके से बनाते हुए हमने इसमें तीस रो बना ली हैं। ओके, थर्टीन रोज़ बना के अब हम इसमें आगे जो पार्ट है ना नाइन रो का, जैसे हमने येलो कलर से बनाया है, तो अब हमें ब्लू कलर से नाइन रो किस तरीके से बनानी है ये ध्यान से आपको देखना है, इस पॉइंट को समझना है। आप रख के भी माप कर लीजिए कि आया हमारी जो रोज़ हैं वो एक बराबर बनी है। ठीक है, माप करेंगे। देखिए नाइन रो जहाँ से हमने बढ़ाई है ना उतना तक ही हमारी जो अपना वर्क है वो कंप्लीट होना चाहिए। अब इसके बाद हम इसमें नाइन रो तक हमने स्टार्टिंग में येलो कलर से अपने फंदे इंक्रीज़ किए हैं, बट अब हम जो है अपने फंदे डिक्रीज़ करेंगे यानी कम करेंगे। तो पहले आपको दो स्टिच में इस तरीके से इनकम्प्लीट सिंगल क्रोशा बनानी है। अब तीनों फंदों को जब एक साथ निकाल देंगे ना, दो का एक हो जाएगा। नेक्स्ट वाले स्टिच में सादा सिंगल क्रोशा बनाएंगी। अब जितना भी आपके पास स्टिच है ना सब में आपको सिंगल क्रोशा बनाना है। बस लास्ट के जो दो स्टिच हैं वो हम आपको फिर बना के दिखाते हैं।
बीच में सिंगल क्रोशा के ही बनाएंगे। देखिए ये लास्ट के दो स्टिच हैं सिंगल क्रोशा के, एक इस तरीके से डालेंगे और नेक्स्ट में भी डाल देंगे। अब तीनों फंदों को जब एक साथ हम निकाल देंगे ना तो दो सिंगल क्रोशे का एक बन जाएगा, तो एक हमारा जो लुप्स है वो डिक्रीज़ होगा यानी कम हो जाएगा। अब हम फिर से एक चैन लेके वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करेंगे और सेम तरीके से दोनों स्टिच में क्रोशा डालेंगे। जब हमारे पास तीन फंदे हो जाएंगे एक साथ ही हम क्रोशा में ओवर कर लेंगे। तो डिक्रीज़ करने का तरीका यानी फंदे कम करने करने का तरीका भी बहुत आसान है। बढ़ाना जैसे हमने येलो कलर से आपको बताया था, अब जो फ़िरोज़ी कलर है उससे हम अपने फंदे घटाना आपको बता रहे हैं। ओके, और आठ रो तक हम सेम तरीके से ही रिपीट बनाते जाएंगे। जब हमारी नौवीं रो आएगी तब हम आपको दिखाएंगे कि वो किस तरीके से बनानी है। ओके, देखिए फ्रेंड्स, हम अपने फंदे घटाते हुए इसमें तीन रो बनाई हैं, तो आगे भी आपको इसी तरीके से बनाना है। देखिए येलो कलर से जैसे हमने फंदे बढ़ाते हुए ट्रायंगल शेप बनाई है ना स्टार्टिंग में, सेम हमें फंदे घटाते हुए ब्लू कलर से भी इसी तरीके से ट्रायंगल शेप जो है लानी है। जब हम फंदे घटाते जाएंगे तो ऑटोमेटिकली इसमें एक ट्रायंगल शेप आ जाएगी। अब देखिए फिर से हमें वन टू दो स्टिच में इनकम्प्लीट सिंगल क्रोशा बनानी है। तीन जब हमारे पास जो है लूप्स हो जाएंगे तो एक साथ ही हमें क्रोशा में से ओवर कर लेना है इस तरीके से। फिर एक चैन लेंगे, वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है। फंदे घटाते हुए ये हमारी नौवीं रो है, लास्ट की रो है, तो अब हमें तीन तीनों स्टिच में तीन ही सिंगल क्रोशा बनानी है। लास्ट की स्टिच में one single crochet, two single crochet and three single crochet. Blue colour से भी हमारा Slippers का जो सेकंड पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। देखिए जैसे हमारी ट्रायंगल शेप बनी है ना येलो कलर से, सेम ब्लू कलर से भी हमारी ट्रायंगल शेप कंप्लीट हो चुकी है। लास्ट में तीन ही सिंगल क्रोशा बनी है। जैसे हमने येलो कलर से स्टार्टिंग में तीन सिंगल क्रोशा से अपने वर्क को स्टार्ट किया था, जब हम अपने वर्क को पूरा कंप्लीट कर लेंगे तो लास्ट में हमारे तीन ही सिंगल क्रोशा होने चाहिए। अब एक चैन लेके हम अपने वर्क को ख़त्म कर लेंगे, यानी हम थ्रेड को कट कर देंगे। अब जो हमारा एक्स्ट्रा थ्रेड है उसे हम अंदर की साइड इस तरीके से नीडल की मदद से जो है बीच में सिक्योर कर लेंगे।
अपने Slippers की जो टोटल लेंथ है वो हम आपको दिखाते हैं, कितना इंचीज़ हमने इसकी जो लेंथ है वो कंप्लीट की है। तो सेवनटीन इंचज़ इसकी टोटल लेंथ है Slippers की। और इसमें रो की हम बात करें तो सेवेंटी एट रो टोटल इसमें हमने बनाई है। अब हम इसे फोल्ड करके स्टिच करने का जो तरीका है वो भी आपको दिखाते हैं, कितना आपको ओपन रखना है और कहाँ से आपको स्टिच करना है ये हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं। तो देखिए, आप अपने हिसाब से भी इसको कम या फिर ज़्यादा छोड़ सकते हैं। ठीक है, हम आपको माप करके भी दिखा देते हैं कि कितना इंचेस हमने इसको खुला छोड़ा है पाँव डालने की जगह को। चार से साढ़े चार इंचेस आपको इस तरीके से ओपन रखना है। अब इसके बाद आगे हम आपको स्टिच करना भी दिखा देते हैं। नीडल में हमने थ्रेड को डबल करके डाला है और सादा सी सिलाई आपको लगानी है। डबल धागे से आपकी जो सिलाई है वो मज़बूती के साथ इसमें लगेगी, बहुत फिनिशिंग के साथ भी कंप्लीट होगी। देखिए फ्रेंड्स, हम इसमें आड़ी सिलाई लगा रहे हैं। आप चाहें तो सीधी सिलाई भी लगा सकते हैं, बट आड़ी सिलाई जो है ज़्यादा फिनिशिंग के साथ कंप्लीट होगी, मज़बूती के साथ भी बनेगी और फिनिशिंग भी आएगी। ओके, तो इसी तरीके से बनाते हुए हमने यहाँ तक कंप्लीट किया है। आगे भी आपको सेम तरीके से सिलाई लगानी है। देखिए जो ये एंगल बने हुए हैं ना, इसमें भी हमें सेम सिलाई लगानी है। पूरा इसको स्टिच कर लेंगे हम यहाँ तक, फिर आपको दिखाते हैं। तो हमने इसमें सिलाई लगा ली है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। पूरी यहाँ तक हमने सिलाई कंप्लीट की है। अब हम इसको राइट साइड कर लेंगे। बहुत ही आसान था इसको बनाना, जल्दी भी बन जाता है, खूबसूरत भी लगता है। आप एक कलर में बनाना चाहते हैं या फिर इस तरीके से दो कलर में बनाना चाहते हैं, वो आपकी चॉइस है। देखिए अब हम इसका बॉर्डर बनाएंगे। तो बॉर्डर हम यहाँ से बनाना स्टार्ट करेंगे। एड़ी से हम बनाएंगे, क्रोशा हम डालेंगे और आप बॉर्डर जो है येलो कलर से भी बना सकते हो और ब्लू कलर से भी बना सकते हो, जैसे आपको अच्छा लगे। हर स्टिच में आपको सिंगल क्रोशा का ही लुप्स बनाते हुए पूरा बॉर्डर जो है कंप्लीट करना है। बहुत आसान है। आप अपनी पसंद से भी इसका बॉर्डर जो है बना सकते हो या फिर आप सादा सा सिंगल क्रोशा का भी बॉर्डर बना लीजिए। यहाँ तक हमारा बॉर्डर भी कंप्लीट हो चुका है। और अब फर्स्ट वाले स्टिच में हम स्लिप स्टिच से और रो को ज्वाइन कर लेंगे। ज्वाइन करने के बाद एक चैन लेके हम थ्रेड को यहाँ पे कट कर देंगे और जो हमारा एक्स्ट्रा थ्रेड है उसे हम नीडल की मदद से अंदर की साइड कर लेंगे।
डेकोरेशन के लिए हम आउटसाइड जो हमारी Slippers की है उस पर फ्लावर लगा लेंगे। रेडीमेड लगा सकते हो आप, क्रोशिया फ्लावर भी लगा सकते हो। ओके, तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को यहाँ से आपने लाइक करने के साथ चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। इंशाल्लाह जैसे ही हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल।